So ladies and gentlemen welcome back to my YouTube channel. और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि गेम्स आजकल इंटरेस्टिंग क्यों नहीं रहे। तो अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आजकल आप गेम्स को एंजॉय नहीं कर पा रहे हो ज़्यादा, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। एंड यार मेरा जो Instagram है वो भी फॉलो कर लेना, क्योंकि वहाँ पे मैं कुछ क्रिएटिव चीज़ें डालता रहता हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो उन सब चीज़ों में भी तो प्लीज़ मेरे Instagram को फॉलो कर लेना, मैं लिंक दे दूँगा आपको कॉमेंट में। तो चलो यार अब बिना किसी बकवास के स्टार्ट करते हैं। तो यार वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि जो ये वीडियो होने वाली है वो मेरे खुद के एक्सपीरियंस पे बेस्ड होने वाली है, क्योंकि आजकल मुझे भी ऐसा लग रहा है कि मैं गेम्स को ज़्यादा एंजॉय नहीं कर पा रहा लाइक मैं पहले करता था। बट इनके पीछे रीज़न क्या है, क्या क्या वजह है जिसकी वजह से अपन गेम्स को इतना एंजॉय नहीं कर पा रहे जितना अपन अपने स्कूल के टाइम में करते थे, जितना अपन टू थाउजेंड फिफ्टीन से पहले करते थे। ऐसी क्या चीज़ें हो गई कि वीडियो गेम इंडस्ट्री पूरी तरीके से ही बदल गई। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं इन चीज़ों के बारे में बात करना। तो यार जैसे कि अपन सब लोग जानते हैं कि पहले के video games कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग होते थे आज के video games के कंपैरिजन में, बट ऐसा क्यों होता था? तो देखो यार इसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न ये है कि पहले क्या होता था कि जो वीडियो गेम डेवलपर्स होते थे वो गेमर भी होते थे एक तरीके से, मतलब जो गेमर होते थे वो ही गेम डेवलपमेंट का काम भी करते थे। इसीलिए उनको पता होता था कि जो गेमर्स हैं उनको कैसे क्या चीज़ चाहिए, गेम्स कैसे होने चाहिए, स्टोरी कैसी होनी चाहिए, ग्राफिक्स में क्या होना चाहिए, मतलब हर चीज़ उनको पता होती थी। इसीलिए जो पुराने video games होते थे वो बहुत ही ज़्यादा एंगेजिंग होते थे एंड अपन उनको बहुत ही ज़्यादा एंजॉय करते थे बिना अपना इंटरेस्ट खोए। अपन सौ बार भी मर जाते ना वीडियो गेम के अंदर तो भी अपना मन करता था इस गेम को बार बार खेले। लेकिन आज के video games में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आज के video games ऐसे हो गए ना बिल्कुल बोरिंग टाइप से, आ, थोड़े छोटे भी हो गए हैं। मतलब पहले के video games कितनी लंबी लंबी स्टोरी लाइन होती थी उनकी, अपनी बीस बीस तीस तीस घंटे चलती थी, मतलब जो नॉर्मल लीनियर गेम होते थे उनकी भी। लेकिन आजकल मैक्सिमम दस घंटे हो गए, मतलब दस से भी कम ही होने लग गए video games. एंड जो बाकी का फोकस होता है वीडियो गेम का वो होता है उसके मल्टीप्लेयर मोड के ऊपर। इसलिए आजकल video games की जो स्टोरी लाइन वगैरह ये है उससे किसी को कोई भी मतलब नहीं है। एंड जो पहले की तरह एंगेजिंग स्टोरीज, गेम प्ले वगैरह ये सब कुछ चीज़ें होती थी वो नहीं है, क्योंकि आजकल पैसा बनाने का काम होने लग गया है वीडियो गेम से। पहले video games एंटरटेनमेंट के लिए बनते थे, आजकल पैसा कमाने के लिए बनते हैं। लाइक आपने भी देखा होगा कि हर गेम मल्टीप्लेयर होने लग गया है आजकल। एंड अगर कोई स्टोरी मोड का गेम मिलेगा भी तो वो गिना चुना होगा एंड उसको भी एक्सक्लूसिव कर देंगे। तो यार ये बहुत ही बुरी चीज़ हो रही है आज के टाइम में। एंड यार जो ये मल्टीप्लेयर गेम्स है ना, ये सिर्फ पैसे कमाने के लिए बनाए जाते हैं। एक टाइम होता था जब मल्टीप्लेयर गेम्स भी इंटरेस्टिंग होते थे, लेकिन आजकल क्या होता है कि जो डेवलपर का गोल होता है वो ये होता है कि कैसे ज़्यादा से ज़्यादा पैसे बनाए जाए इस गेम से। इसलिए video games के अंदर माइक्रो ट्रांजेक्शन्स डाल देते हैं, उल्टे सीधे स्किन्स, कॉस्मेटिक वगैरह ये डाल देते हैं, जो कि पहले मेहनत करने के बाद मिलती थी। लेकिन आजकल बैटल पास खरीदो और आपको सब कुछ मिल जाएगा ऐसे ही ईजिली। तो यार मतलब ग्राइंड करने का भी मन नहीं करता। सिर्फ ग्राइंड करने का एक ही रीज़न है आजकल की लीडर बोर्ड छड़ जाए कैसे भी या अच्छी रैंक मिल जाए।
बाकी कॉस्मेटिक वगैरह ये सब कुछ चीज़ें तो आजकल वैसे भी पैसे की हो गई है। नहीं, पहले एक टाइम होता था जब सब कुछ फ्री के अंदर मिलता था एंड इंटरेस्ट भी आता था ग्राइंड करने में, बट अनफॉर्चुनेटली आजकल ऐसा कुछ भी नहीं है गाइस। मतलब हर गेम को ऐसे बना दिया जाता है कि कैसे भी इससे जितना पैसा हो सके वो कमा सके। इवन मुझे तो जी टी सिक्स की भी टेंशन होने लग गई है यार कि कहीं ऐसा नहीं बोल दे रॉकस्टार गेम्स कि जो जी टी सिक्स होगा वो सिर्फ ऑनलाइन होगा एंड उसके अंदर सिंगल प्लेयर मोड भी नहीं होगा। भाई ऐसा नहीं हो, नहीं ये तो सबसे बड़ा नाइटमेयर होगा मेरी लाइफ का। एंड यार ऑनेस्टली बताऊं तो इस वीडियो को बनाने के पीछे रीज़न भी यही था कि मैं खुद भी एंजॉय नहीं कर पा रहा हूँ। मेरे PC के अंदर मानोगे नहीं, अभी मेरे पास कम से कम तीस गेम पड़े होंगे इंस्टॉल्ड, सारे खरीदे हुए गेम्स हैं मेरे पास, लेकिन लिटरली मैं यार एंजॉय नहीं कर पा रहा क्योंकि मेरी भी वो मल्टीप्लेयर खेलने की ही आदत पड़ गई। इसलिए मैं मल्टीप्लेयर गेम्स पे मतलब ज़्यादा फोकस करने लग गया हूँ आजकल। मैं ट्राई करता हूँ कि कैसे भी मैं स्टोरी गेम को खेलूँ, लेकिन यार स्टोरी गेम दो मिनट खेलता हूँ, दस मिनट खेलता हूँ, इंटरेस्ट ही नहीं आता क्योंकि मैकेनिक्स भी इतने एडिक्टिव नहीं रहे पहले जैसे कि खेलते ही रहे उन गेम्स को। आजकल ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा खेल लेता हूँ मैं, कोई भी नया स्टोरी गेम आता है उसको। तो मतलब यार पता नहीं क्या ही हो गया है गेमिंग इंडस्ट्री को, मुझे तो इसके फ्यूचर की बहुत ही ज़्यादा परवाह हो रही है। एंड यार वरी होने के पीछे सबसे बड़ा रीज़न यही है कि लाइक आपने देखा कॉल ऑफ ड्यूटी भी अब मल्टीप्लेयर पे ज़्यादा फोकस करने लग गया है। पहले कॉल ऑफ ड्यूटी की स्टोरी कितनी शानदार होती थी, लाइक ब्लैक ऑप्स टू देखा आपने, वन देखा आपने, मॉडर्न वारफेयर वन टू, ऐसे गेम्स देखे, बहुत ही तगड़े तगड़े गेम्स थे। लेकिन आजकल आपको पता है कि कैसा होने लग गया इनका स्टोरी मोड, बहुत ही घटिया सा होने लग गया। इवन जो बैटलफील्ड फ्रेंचाइजी है उसके अंदर तो स्टोरी मोड को ही हटा दिया। हाँ, बैटलफील्ड थ्री का एंड बैटलफील्ड टू का एंड बैटलफील्ड वन का जो भाई स्टोरी मोड था ना वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। अभी भी ये लोग कर सकते हैं, लेकिन आपको पता है कि पैसा जब हावी होता है ना दिमाग पे तो बंदा भूल जाता है कि उसको क्या करना है एक्चुअल में। एंड अभी सिर्फ उनके पास एक ही ऑप्शन है कि मल्टीप्लेयर गेम बनाओ, पैसे कमाओ। तो भाई साहब इसीलिए आजकल जो बैटलफील्ड के गेम्स हैं उनके अंदर भी स्टोरी मोड नहीं आता। एंड यार ये को तो अपन सब लोग वैसे भी जानते हैं कि कितना ज़्यादा भूखा है पैसे का। तो यार यही कुछ रीजंस थे जिनकी वजह से मुझे ऐसा लग रहा है कि जो video games है वो इंटरेस्टिंग नहीं रहे। एक तो यार जो डेवलपर्स है वो वीडियो गेमर्स नहीं है, एक्चुअल में वो सिर्फ डेवलपर्स ही है। मतलब उनका काम है गेम बनाना, उनको मतलब नहीं है गेम खेलने से या गेम कैसा होना चाहिए या कुछ भी। मतलब उनको आप आदेश दो वो गेम बना के दे देंगे, बाकी उनको कुछ भी नहीं पता। दूसरा जो पे टू विन मैकेनिक्स है या माइक्रो ट्रांजेक्शन्स है, उनकी वजह से भी video games के अंदर अब इतना ज़्यादा ग्राइंड करने में फ़न नहीं रहा, तो इसलिए भी थोड़ा बहुत इंटरेस्ट ख़त्म होने लग गया है video games के अंदर। तो यार देखो ऑनेस्टली वैसे तो बहुत सारे रीजन्स हैं जिनकी वजह से गेम्स आजकल इतने ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं रहे, बट मेरे जो दिमाग में थे वो मैंने आपको सारे बता दिए। मतलब मैंने कहीं से कॉपी वॉपी नहीं किया है, ये मत सोचना कि कहीं से कॉपी करके उठा के ले आया, नहीं, जस्ट मैं बता रहा हूँ कि मुझे किन रीजन्स की वजह से ऐसा लग रहा है कि गेम्स फन नहीं रहे। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। And thank you for watching this video guys, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।